साइगा हमेशा जुड़वा बच्चों को जन्म देते हैं इसलिए जब घास की कोई कमी नहीं होती है तब इनकी तादाद बखती है ये अपनी अनुखी आकरिती वाली नाक से सैकणों किलोमीटर दूर की ताजा घास को सुंग लेते हैं एक शिशू साइगा हिरन ये अभी किवल तीन घंटे की उम्रका है इसका एक मात्र साथी है इसका जुड़वा भाई जब तक ये खड़े होने लाइक नहीं होते इनकी माँ इन्हें घास में ही छिपा कर रखेगी इन शिशूओं के पास समय कम है इनका जुन्ड जल्दी ही ताजा घास की तलाश में यहां से चल देगा इनके पैरों की पतली बनावट इस बात का संकेत है कि ये हमेशा चलते रहने के लिए ही बनाए गए हैं दुनिया के खुले मैदानों के जादा तर जानवरों की तरह ही अब ये जुड़वा बच्चे भी बंजारों की तरह अपनी जिंदगी शुरू करेंगे